Hello and welcome back to everyone. मेरा नाम है राहुल और The Mission Development Academy के इस टारगेट बैच में आप सभी लोगों का स्वागत है। जो भी बच्चे Class 9th के अंदर एडमिशन लेना चाहते हैं, चाहे वो Sainik School हो, मिलिट्री स्कूल हो, सीएचएस हो या किसी भी तरीके के जो स्कॉलरशिप टेस्ट होते हैं, उनमें अगर आप पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो ये टारगेट बैच आप सभी के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट और हेल्पफुल होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं, समझने की कोशिश करते हैं कि इस कंप्लीट टारगेट बैच को किस तरीके से डिजाइन किया गया है। इस बैच में अगर आप स्पेशली मिलिट्री और Sainik School की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उसके ऑफिशियल सिलेबस के अकॉर्डिंग कंप्लीटली हमने इस बैच को डिजाइन किया हुआ है। और जो भी बच्चे मेरे साथ पढ़ते हैं उनको तीन चीजें पता होती है कि आज क्या पढ़ने वाले हैं, पिछली क्लासेस में हमने किस चीज के बारे में डिस्कशन किया था और आगे हम किस चीज के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहली चीज की लास्ट क्लास में हमने देखा था प्लेइंग विथ नंबर्स रिलेटेड कुछ कॉन्सेप्ट्स। आज हम प्रैक्टिस करने वाले हैं playing with numbers related questions को सॉल्व करेंगे। हमने कॉन्सेप्ट बहुत अच्छी तरीके से देख लिए हैं, केवल यहाँ पे कॉमन सेंस के बेसिस पे हम क्वेश्चंस को करते हैं। और कॉन्सेप्ट के अंदर मैंने बताया था कि डिविजिबिलिटी रूल के जो कॉन्सेप्ट हैं वो आपके क्लियर होने चाहिए। और इसके पहले कि आप चीजों को शुरू करो, सबसे पहले रूल्स के बारे में हम बात कर लेते हैं। ये वो रूल्स हैं जिन्हें आपको फॉलो करना ही करना है। अगर आपको मेरे साथ कंटिन्यू करना चाहते हो तो इन रूल्स को फॉलो करना पड़ेगा। पहली चीज, आपके पास में नोटबुक और पेन होना चाहिए जिसमें आप अपने खुद के नोट्स बना सको। दूसरी चीज, अपने खुद के नोट्स बनाना है, वीडियो को देखते समय बीच में छोड़ करके नहीं जाना है, या डेली का काम डेली करना है, रिवीजन जरूर करना है आपको, जो भी क्वेश्चंस बीच में दिए जाएं उनको सॉल्व करना है, डेली के काम डेली यानी होमवर्क डेली करना है। वीडियो देखते समय कंप्लीटली आपको फोकस रहना है, ये इंपॉर्टेंट पार्ट है। ऐसा नहीं कि आपके पास में कोई नोटिफिकेशन आ जाए और आप अपने नोटिफिकेशन को देखते देखते पता नहीं कितनी रील्स और कितने इंस्टाग्राम्स के जो शॉर्ट्स हैं, यूट्यूब के शॉर्ट्स आप स्क्रॉल करते करते अपना टाइम वहां पे आप, अ, गंवा देते हो। इसके अलावा जो ट्रैकर सीट है उसको फिल करना अनिवार्य है, जो भी हमारे मेंटरशिप प्रोग्राम से जुड़े हुए हैं बच्चे। इसके अलावा अगली क्लास को अटेंड करने से पहले पिछली क्लासेस का रिवीजन आप जरूर करके आएंगे। इसके साथ साथ डियर स्टूडेंट्स, मैं आपको बता देता हूं कि आज जिस चीज के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं वो टॉपिक हमारा होने वाला है प्लेइंग विथ नंबर्स रिलेटेड जो उसके क्वेश्चंस हैं उनको हम डिटेल्ड में डिस्कस करने वाले हैं। और ये हमारा चैप्टर नंबर 24 है और ये जो हमारी क्लास है ट्वेंटी फोर्थ क्लास है।
और इसके पहले हमने टोटल क्लासेस को हमने कंप्लीट कर लिया है। तो चलिए आज डिस्कस करते हैं, समझने की कोशिश करते हैं सिलेबस को। सबसे पहले सिलेबस में हमेशा कहता हूं कि आपकी जो कॉपी है ना, उसके फ्रंट पेज पे सिलेबस होना चाहिए। फ्रंट पेज में जब आपका सिलेबस होगा तो आपको पता होगा कि हमें क्या चीजें करनी है। फ्रंट पेज से ही डिसाइड होता है कि हमने कितना कंप्लीट कर लिया। मैंने बताया ना, ये जीपीएस सिस्टम की तरह है आपका, और यहां तक हमने कंप्लीट कर लिया है न सिर्फ चैप्टर नंबर 11 बल्कि अब हम इस सिलेबस में आगे बढ़ते बढ़ते जिस टॉपिक्स को अब आज हम डिस्कस कर रहे हैं वो है हमारा प्लेइंग विद नंबर्स। और प्लेइंग विद नंबर्स जो है ना, इसके क्वेश्चंस आज हम सॉल्व करने वाले हैं। वो क्वेश्चंस जो आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो चलिए ये पूरे टॉपिक्स आने वाले सेशन में हम कंप्लीट करने वाले हैं। ये पूरे टॉपिक्स कवर होंगे और मैथ्स का इस तरीके से कंप्लीट सिलेबस हम डिस्कस करने वाले हैं। ये है आपका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। इस क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में आपके सामने है चार ऑप्शन और आपको बताना है कि इन चारों ऑप्शंस में से सबसे सही आंसर कौन सा है। हमें बताना है कि क्या ये नंबर 11 का मल्टीपल है या फिर नहीं है। Where is a is the digit, the value of a. A की वैल्यू आपको बतानी है और यहां पे जो नंबर दिया हुआ है वो आपको दिया हुआ है one four eight one zero one और इस ए की वैल्यू बतानी है जीरो नाइन फाइव। क्या ये 11 का मल्टीपल है? सबसे पहले तो आपको ये देखना होगा कि ये नंबर 11 से मल्टी 11 से डिविजिबल हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है। और 11 से अगर डिविजिबिलिटी रूल के बारे में बात करें तो आपको ये बात बहुत अच्छी तरीके से पता है कि अल्टरनेट वे में हमें प्लस माइनस करना होता है। अल्टरनेट वे में अगर आप प्लस माइनस करोगे तो आप इस आंसर तक पहुंच जाओगे कि ये नंबर 11 का डिविजिबल है कि नहीं है। डिविजिबल होगा तो मल्टीपल भी हम आसानी से फाइंड आउट कर सकते हैं। ये प्लस है तो ये माइनस होगा, ये प्लस फिर ये माइनस, अल्टरनेट वे में प्लस माइनस करना है, ये प्लस तो फिर ये माइनस, फिर ये प्लस और ये फिर ये माइनस। अब हम सॉल्व करने वाले हैं, देखने वाले हैं एग्जैक्टली कि क्या आने वाला है इसका आंसर। अगर आप मेरे से रेगुलर पढ़ रहे हो ना, आपको पता होगा अल्टरनेट वे में प्लस माइनस करते हैं। जब हमें 11 की डिविजिबिलिटी रूल मैंने आपको बताई थी और वहां पे बताया था कि जब भी कोई भी नंबर आपको चेक करना हो कि नंबर 11 से डिविजिबल है या फिर नहीं है, वहां पे अल्टरनेट वे में प्लस माइनस कर दो या फिर इवन प्लेसेस पे जो नंबर है और जो ओड प्लेसेस पे नंबर है उनको प्लस करके डिफरेंस उनका फाइंड आउट कर लो। देखिए अब अगर हम देखें तो ये है आपका प्लस का वन, ये है आपका माइनस का वन, करेक्ट। इसी तरीके से अगर यहां पे देखा जाए तो ये है आपका एट, करेक्ट, ये है आपका एट और ये है नाइन। एट और नाइन हो जाते हैं सिक्सटीन, एट और नाइन, सॉरी एट और नाइन हो जाते हैं, एट और नाइन हो जाएंगे सेवनटीन, एट और नाइन होंगे सेवनटीन। इसी तरीके से अब हमारे पास में माइनस माइनस के नंबर बचे हैं तो हमें माइनस करना है फोर और ये वन, फाइव, फाइव और ये फाइव, टेन, यानी कि यहाँ बचेंगे सेवन। सेवन में ऐसे कौन से नंबर को प्लस किया जाए, ऐसे कौन से नंबर को प्लस कर दिया जाए कि ये नंबर हमारा 11 का डिविजिबल हो जाएगा या 11 के मल्टीपल में आ जाएगा। तो आप देखोगे 11 में अगर हम 4 को प्लस कर देंगे, 11 में अगर हम 4 को प्लस कर देंगे तो 11 और 4 हो जाएँगे, 7 और 4 हो जाएँगे 11, 11 हो जाएँगे, यानी कि ऑप्शन नंबर बी जो है वो राइट आंसर है। आपको इस क्वेश्चन में क्या करना था, अल्टरनेट वे में प्लस माइनस करना था, और यहाँ पे हमारा ए लिखा हुआ है और ए यानी कि यहाँ पे जो ए की वैल्यू है वो क्या होनी चाहिए, वो 4 होगी। अगर वो 4 होगी तो हम 7 और 4 प्लस करेंगे 11 हो जाएगा, जो कि ये नंबर 11 का मल्टीपल निकल करके आएगा। यहाँ तक आपको क्लियर है। या तो फिर 0 होना चाहिए या तो फिर माइनस सेवन ऑप्शन में होता तो भी हम कर सकते थे, यहाँ पे कोई भी माइनस सेवन नहीं है। 0 होना चाहिए या 11 के मल्टीपल्स होने चाहिए। अल्टरनेट वे में प्लस माइनस करके आप इसके आंसर्स तक पहुँच सकते हो। आई होप कि आपने इस क्वेश्चन को अपनी कॉपी के अंदर नोट डाउन भी किया होगा। देखिए, जब तक आप चीजों को नोट डाउन करके नहीं पढ़ोगे ना, तब तक आपको चीजें आसान नहीं लगने वाली हैं। चलिए अगले क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं, और इस टाइप के क्वेश्चंस तो मैं करा चुका हूं। इसमें चार ऑप्शन दिए हुए हैं, आप बताइए कि इसका राइट आंसर क्या होने वाला है। यहाँ पे हमें जो है ना वैल्यू फाइंड आउट करनी है ए और बी की। ए और बी की वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी है और बहुत आसान क्वेश्चन है। यहाँ लिखा हुआ है बी और ये लिखा हुआ है ए। इसमें ऐसा क्या मल्टीप्लिकेशन करें, ये बी लिखा हुआ है और ये 3 लिखा हुआ है, यहाँ पे आना चाहिए 57 और ये ए आना चाहिए। मतलब यहाँ पे एक ऐसा नंबर है जिसको मल्टीप्लाई करने पे यहाँ पे नंबर सेम आना चाहिए। अगर 3 है, 3 में 3 का मल्टीप्लाई करेंगे तो 9 होगा, जो कि बिल्कुल भी नहीं है। तो क्या हम यहाँ पे रखेंगे, क्या हम यहाँ पे देखिए अल्ट इसमें इससे भी चेकआउट कर सकते हो, ऑप्शन के थ्रू भी आपको हिंट मिल सकती है। अगर हम यहाँ पे 5 रखेंगे, अगर हम 2 रखेंगे, 3 2 या 6, 2 वाले ऑप्शंस तो हमारे बिल्कुल भी नहीं होंगे। अब यहाँ पे हम 5 रखते हैं, यहाँ पे अगर हम 5 रख देते हैं तो 5 3 ज़ा 15, यानी कि ये 5 आ गया, करेक्ट। कैरी आपकी हो गई 1, अच्छा कैरी हो गई आपकी 1, क्लियर है। तो अब यहाँ पे हम ऐसा क्या नंबर रखें कि जिसका हम मल्टीप्लिकेशन करें तो ये हो जाएगा हमारा 7। तो 6, यहाँ पे 6 6 या 36 और 1 7। यहाँ पे अगर 6 6 रख देंगे तो क्या हो जाएगा 6, यहाँ पे हम रखेंगे तो गड़बड़ हो जाएगी। अगर हम 2 रख दें तो 2 3 या 6 और 7। यहाँ पे अगर हम b की वैल्यू, b की वैल्यू में अगर हम यहाँ पे 6 रखते हैं और यहाँ भी 6 रखते हैं तो 6 6 या 36 और ये वन, थर्टी सेवन, थ्री आएगा। लेकिन लेकिन ये तो आ जा रहा है, लेकिन एक और ऑप्शन, एक और यहाँ पे पॉसिबिलिटीज बनती है। वो किसकी पॉसिबिलिटीज बनती है? यहाँ पे, यहाँ पे सिक्स ऑप्शन में नहीं दिया हुआ है, तो ये तो ऑप्शन हमारा हो ही नहीं सकता कहीं भी बी की वैल्यू। अब बी की वैल्यू में दो ऑप्शन है, टू और फाइव। फाइव अगर रख दे तो फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव और ये वन ट्वेंटी सिक्स, फाइव तो होगा नहीं, तो अब हम टू रख के देखेंगे। टू रख के देखिए यहाँ पे टू और ये टू, तो देखिए हमारे पास में जो नंबर आया है वो आया है ट्वेंटी फाइव और ये मल्टीप्लाइड बाय ट्वेंटी थ्री। जब हम इसको मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो फाइव सेवेंटी फाइव आ रहा है। कंप्लीटली आप देखोगे यहाँ से ए और बी दोनों की वैल्यू को आप जज कर सकते हो, इसके आंसर्स तक पहुंच सकते हो। और बहुत आसान है 25 का जब आप मल्टीप्लिकेशन करोगे 23 में तो आपको भी पता है 575 आएगा। इस तरीके से कॉमन सेंस के बेसिस पे हम अपने आंसर्स तक आसानी से पहुंच कर सकते हैं। बहुत सिंपल है, हिट एंड ट्रायल मेथड है। Hit and trial, hit and trial, आपको देखना है कि क्या चीज हिट कर रही है और कहां पे हमारा आंसर आ रहा है, और इन ऑप्शंस के जरिए हम इसके आंसर्स तक आसानी से पहुंच सकते हैं। Let's get started now. अब हम चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर थर्ड पे। क्वेश्चन नंबर थर्ड को ध्यान से देखिए कि इसका सही आंसर क्या होने वाला है। इस नंबर, ये जो जेड लिखा हुआ है, यहां पे अगर हम ऐसा कौन सा नंबर पुट करें कि ये नाइन से डिविजिबल हो जाए, ये हमारा नंबर नाइन से डिविजिबल हो जाए। हमारे पास में नंबर दिया हुआ है, टू दिया हुआ है, वन दिया हुआ है, फोर दिया हुआ है, सेवन दिया हुआ है, वन दिया हुआ है, जेड दिया हुआ है, एट लिखा हुआ है। हमें ऐसा देखना है तो आपको पता है अगर आपको नाइन की डिविजिबिलिटी रूल के बारे में पता है और बहुत अच्छी तरीके से आप जानते हो तो आपको एक चीज बहुत अच्छी तरीके से क्लियर होना चाहिए कि नाइन का जो डिविजिबिलिटी रूल है वो क्या कहता है, सबसे पहले नंबर्स को प्लस कर दो और उसके बाद उनका जो रिजल्ट है उनमें नाइन का डिवाइड करके देखो क्या वो नंबर नाइन से डिवाइड हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है। तो देखिए टू और प्लस वन थ्री, थ्री और प्लस फोर सेवन, सेवन और सेवन फोर्टीन, फोर्टीन और वन फिफ्टीन, और यहां पे इन सबको हमने प्लस किया तो क्या आया टू और वन थ्री, थ्री और फोर सेवन, सेवन और सेवन फोर्टीन, फोर्टीन और वन फिफ्टीन और फिफ्टीन प्लस, यहां पे हमें नंबर्स के बारे में नहीं पता, प्लस एट कर लो, फिफ्टीन और एट करेंगे तो यहां पे आंसर हो जाएगा ट्वेंटी थ्री। ट्वेंटी थ्री में ऐसा क्या प्लस कर देंगे कि वो नंबर हमारा नाइन से डिविजिबल हो जाएगा। ट्वेंटी थ्री में ऐसा क्या प्लस कर देंगे कि नंबर हमारा नाइन से डिविजिबल हो जाएगा। देखिए नाइन की अगर हम वो फाइंड आउट करते हैं तो अगर हम 23 में 3 को प्लस कर देंगे तो क्या हमारा जो नंबर है वो 9 से डिविजिबल होगा क्या? नहीं होगा।
अब यहाँ पे देखिए, अगर हम फोर रखते हैं तो क्या हमारा आंसर आएगा? ट्वेंटी सेवन। ट्वेंटी सेवन हमारा नाइन से डिविजिबल हो जाएगा, बिल्कुल। ट्वेंटी थ्री और प्लस सेवन, ट्वेंटी सेवन हो जाएगा। ट्वेंटी सेवन नाइन से डिविजिबल तो हो सकता है, बट हमें और भी नंबर्स देख, देखना है कि किसके लिए वो डिविजिबल हो सकता है। ट्वेंटी थ्री तो हमारा आ चुका है, फिफ्टीन, फिफ्टीन में एट प्लस कर दिया हमने, सॉरी ट्वेल्व ट्वेंटी ये होगा यार, यहाँ पे ट्वेंटी थ्री नहीं होगा, ट्वेंटी टू होगा, ट्वेंटी थ्री होगा, nine ten eleven twelve thirteen, हाँ ट्वेंटी थ्री में अगर हम फोर को प्लस करते हैं तो भी आंसर हमारा आ रहा है ट्वेंटी सेवन, यानी कि यहाँ पे अगर हम फोर रख रहे हैं तो भी हमारा आंसर आ रहा है। क्लियर है? फोर रखने पे हमारा आंसर आ रहा है, फाइव रखने पे ट्वेंटी एट हो रहा है तो ये हमारा आंसर नहीं होगा। सेवन रखने पे ये क्या हो रहा है, थर्टी हो रहा है, तो ये आंसर नहीं है। फोर ही हमारा करेक्ट आंसर है, फोर हमारा जो है वो करेक्ट आंसर होगा। यहाँ पे फोर जो है वो आपका करेक्ट आंसर होगा, फोर हमारा जो है वो करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि फोर को ही रखेंगे तो ही वो नाइन से डिविजिबल होगा ये नंबर। चलिए आगे चलते हैं। यहाँ पे हमें बताना है कि एक्स वाई जेड का जो न्यूनतम मान है वो क्या होगा। X Y Z, X Y और जेड को प्लस करने पे क्या आएगा। बहुत सिंपल है, हमें पता है नाइन का डिविजिबिलिटी रूल, सारे नंबर्स को प्लस करके देख लो। ये x plus two plus y plus six plus z, तो वन और टू थ्री, थ्री और six nine, nine plus x plus y plus z. तो ये बोल रहा है x plus y plus z का न्यूनतम मान क्या होगा। X plus y plus z अगर नाइन करेंगे तो भी ये नंबर नाइन से डिविजिबल हो जाएगा, लेकिन इससे छोटे नंबर हैं क्या, सिक्स पे तो डिविजिबल ही नहीं होगा, वन पे भी नहीं होगा, जीरो अगर रख देंगे तो nine plus zero, nine plus zero यानी कि नाइन ही आएगा, यानी कि सबसे न्यूनतम जो वैल्यू है वो जीरो है। सबसे न्यूनतम हमसे पूछा है तो इसका आंसर होगा जीरो, यानी कि option number one is the right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। इस क्वेश्चन को सोचने के लिए मैं आपको टाइम देता हूं और इस क्वेश्चन को आप खुद ही सॉल्व करोगे। फाइव ए थ्री लिखा हुआ है, मल्टीप्लीकेशन हो रहा है B two upon one C four six two D nine two zero. हमें A B C D E F G इनकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है कि क्या होगा, इनका गुणनफल क्या होगा। ऐसा कौन सा नंबर हम यहाँ पे पुट करने वाले हैं जिससे कि हम अपने आंसर्स तक आसानी से पहुंच सकते हैं। यही चीज हमें बतानी होगी इस क्वेश्चंस में कि इसका राइट आंसर क्या होने वाला है। तो इस क्वेश्चन को सबसे पहले तो अपनी कॉपी के अंदर नोट डाउन करिए और नोट डाउन करने के बाद आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व भी करना है। आपको इस क्वेश्चन को क्या करना है, सॉल्व भी करना है। तो चलिए यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ, सबसे पहले तो फाइव, और ये जो बॉक्स है इसको यहाँ पे छोड़ देता हूँ और यहाँ पे थ्री लिख देता हूँ। मल्टीप्लिकेशन हो रहा है यहाँ पे सबसे पहले और टू। सबसे बड़ी बात है यहाँ पे लिखा हुआ है वन, यहाँ पे सी है, यहाँ पे फोर है और यहाँ पे सिक्स। पहले हम एक चीज़ का मल्टीप्लिकेशन फाइंड आउट करने वाले हैं, फिर उसके बाद में चीज़ों को देखने वाले हैं, सॉल्व करने वाले हैं कि क्या-क्या आ सकता है। देखिए ए की वैल्यू है यहाँ पे, ये ए की वैल्यू सबसे पहले हम देखते हैं कि यहाँ पे थ्री टू जा सिक्स, ये तो कंप्लीट है, लेकिन यहाँ पे ऐसा कौन सा नंबर है जिसमें हम मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो फोर आ जाएगा। एक तो अगर हम टू रख देते हैं तो टू टू जा फोर होगा, अगर यहाँ पे हम टू रखते हैं तो टू टू जा फोर हो जाएगा, क्लियर है। लेकिन फाइव टू जा यहाँ पे क्या हो जाएगा, टेन हो जाएगा। तो ए की वैल्यू टू भी आ सकती है और सेवन भी आ सकती है। अगर हम सेवन रखते हैं, अगर हम यहाँ पे हम सेवन रखते हैं तो भी हमारी पॉसिबिलिटीज बनेगी। अगर हम सेवन रखते हैं तो भी हमारी पॉसिबिलिटी बनेगी। चलिए पहले हम टू रख करके देख लेते हैं कि कहाँ कहाँ तक, अब हम ए वन और सी वाले के पहले हम आंसर्स तक पहुँचने की कोशिश करते हैं। तो अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, थ्री टू जा सिक्स और टू टू जा फोर और इसके अलावा फाइव टू जा टेन, यानी कि हमें ए और सी की वैल्यू तो मिल चुकी है। ए की वैल्यू टू, ए की वैल्यू टू और सी की वैल्यू जीरो। यहाँ पे सी की वैल्यू वन है, यानी कि टू रखने पे ये वाली कंडीशन तो सेटिस्फाई नहीं हो रही है। अच्छा सेवन रखने पे क्या हो रहा है, सेवन रखने पे क्या सी की वैल्यू जीरो आ रही है क्या? देखिए सेवन अगर रख देते हैं, सेवन टू जा क्या हो जाएगा, अगर यहाँ पे मान लीजिए सेवन रख लेते हैं थोड़ी देर के लिए, मैं यहाँ पे क्या करता हूँ सेवन पुट कर लेता हूँ, यहाँ पे थोड़ी देर के लिए सेवन रख दिया मैंने, सेवन टू जा फोर्टीन, कैरी वन, फाइव टू जा टेन और इलेवन, ये अगर वन रख देते हैं यहाँ पे, अगर वन आ जाएगा यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या होगा, इलेवन वन, सेवन रखने पे वन आना चाहिए, तो सेवन रखने पे वन यहाँ पे आ रहा है, सेवन रखने पे जीरो नहीं, यानी सी और डी तो आंसर आपके बिल्कुल भी नहीं हो सकते। अब इन दोनों में ही टक्कर चल रहा है कि दोनों ही कंडीशन सही हो रही है, सेवन रखने पे भी वन आ रहा है और यहाँ पे भी। अब हम आगे की कंडीशंस को चेकआउट करते हैं और फिर देखते हैं कि क्या कंडीशंस बन रही हैं, क्या कंडीशंस बन रही हैं, क्या हमें पुट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे भी बी की वैल्यू फोर पुट करनी है और यहाँ पे बी की वैल्यू फोर है। तो चलिए बी की वैल्यू इस बार हम फोर पुट करके देखते हैं और देखते हैं कि कहाँ पे कंडीशंस आपकी सेटिस्फाई हो रही हैं। अभी हम सेवन को छोड़ देते हैं, अभी तक हम बी की वैल्यू अब फोर पुट करने वाले हैं। तो बी की वैल्यू हम क्या पुट करेंगे, सबसे पहले बी की वैल्यू फोर पुट करते हैं। चलिए फोर पुट कर लेते हैं। जब हम फोर पुट करेंगे तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, क्लियर है। अगर हम सेवन पुट करते हैं तो सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, करेक्ट, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन होता। क्योंकि यहाँ पे वन तो है नहीं, यानी कि सेवन वाली कंडीशंस तो अब खत्म हो गई।
तीनों कंडीशंस खत्म हो गई, option number A is the right answer. आप पुट करके देख लेना, आपके आंसर्स यहाँ पे आ जाएँगे। यानी कि आपका जो आंसर होगा वो होगा 523 मल्टीप्लिकेशन है 42 का। आगे सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं है, हमने केवल condition hit and trial method, hit and trial method इसको कहते हैं, हिट एंड ट्रायल। हमने ट्रायल करके देखा कि कहाँ पे कंडीशंस आ रही है, कहाँ पे कंडीशंस आ रही है। अगर हम यहाँ पे सेवन रख रहे थे तो क्या हो रहा था, सेवन टू जा फोर्टीन, यहाँ पे फोर तो है नहीं, हाँ फोर टू जा, यहाँ पे देखिए फोर थ्री जा ट्वेल्व और सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन हो रहा था, वन यहाँ पे है नहीं। अब यहाँ पे देखिए ये टू टू आ रहा है, यानी कि फोर रखने पे ही आएगा। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं बी की वैल्यू फोर होगी, करेक्ट। और सेवन की कंडीशंस में तो ये सेटिस्फाई ही नहीं कर पा रहा था ये क्वेश्चन, क्योंकि सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट होता है और यहाँ पे ये कंडीशंस पुट, पुट नहीं कर पा रही, सेटिस्फाई नहीं कर पा रही, इसीलिए ऑप्शन नंबर ए जो है वो राइट आंसर। आप मल्टीप्लिकेशन करोगे तो भी आंसर आपका आ जाएगा कंप्लीटली। ई एफ जी की वैल्यू को भी फाइंड आउट कर सकते हो। चलिए इस क्वेश्चन में बताइए कि इसका सही आंसर क्या होने वाला है, कैसे आप इस आंसर तक पहुँच सकते हो। डिविजिबिलिटी रूल अगर आपने पढ़ा है ना, अगर आपने डिविजिबिलिटी रूल को बहुत अच्छी तरीके से देखा है, समझा है, सीखा है, तो आपके लिए ये जो चीजें हैं बहुत आसान होने वाली है। मैं बार-बार कहता हूं कि कॉपी में जो बच्चे लिख करके पढ़ते हैं ना, वो बहुत अच्छी तरीके से चीजों को देखते हैं। Five plus seven plus three plus x plus y, x plus y की वैल्यू फाइंड आउट करना है तो देखो फाइव है और सेवन और थ्री टेन, फिफ्टीन आ गया। फिफ्टीन में ऐसा कौन सा नंबर प्लस कर दें कि वो नाइन्टी से डिविजिबल हो जाए। नाइन्टी का मतलब वो नंबर हमारा नाइन से भी डिविजिबल होना चाहिए और टेन से भी डिविजिबल होना चाहिए, मतलब जीरो आना चाहिए। अच्छा, फिफ्टीन में सिक्स प्लस करेंगे तो जीरो तो नहीं आएगा। फिफ्टीन में अगर हम नाइन अगर प्लस कर देते हैं, फिफ्टीन में अगर हम नाइन प्लस कर देते हैं तो क्या वो हमारा नंबर आने वाला है क्या? फिफ्टीन में अगर सिक्स प्लस कर नहीं देते हैं तो नहीं आएगा। थ्री प्लस कर देंगे तो एटीन हो जाएगा। थ्री प्लस अगर हम कर देंगे तो क्या हो जाएगा, एटीन हो जाएगा वो नंबर। तो वन फिफ्टीन प्लस थ्री क्या हो जाएगा, एटीन। अच्छा, एटीन तो नाइन से डिविजिबल हो जाएगा, लेकिन नाइन को अगर हम प्लस कर रहे थे तो वहां पे वो नंबर डिविजिबल नहीं हो पा रहा था। एट को प्लस करने पे भी डिविजिबिलिटी नहीं आ रही थी। तो यहाँ पे जो ऑप्शन आ रहा है वो क्या आ रहा है, ऑप्शन नंबर सी आ रहा है। सी आने पे हमारा जो है एक्स प्लस वाई की जो कंडीशन है वो क्या आनी चाहिए, इनको प्लस करने पर थ्री आनी चाहिए, यानी कि ये अगर थ्री है तो यहाँ पे जीरो हो जाएगा, थ्री प्लस जीरो तो नाइन्टी से नंबर डिविजिबल हो जाएगा, क्योंकि नाइन्टी से डिविजिबल होने के टेन से भी डिविजिबल होना चाहिए, तो एक नंबर तो जीरो होगा और एक नंबर थ्री हो सकता है। तो दोनों का हमसे सम पूछा था इस क्वेश्चन में, तो आसानी से हम इसके आंसर्स तक पहुँच सकते हैं।
और देखिए मैंने आपको इस टाइप के क्वेश्चंस की भी प्रैक्टिस कराई थी प्लस माइनस की, तो आपको बताना है, चलिए कि आपको बताना है ए बी सी के मान बताने हैं। यार ये ऑप्शंस क्यों ए बी सी के टर्म में होना चाहिए। What is the value of, अच्छा वैल्यू बतानी है क्या इसकी, फाइव सी दिया है, ओके ए बी सी की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, ए बी सी की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। एक सेकंड में इसके ऑप्शंस देख लेता हूँ कि कहीं ऑप्शंस तो इसके, वो तो नहीं है। Find the value of A B C in the question, find the value of A B C, A B and C, A और ए बी सी की वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है, करेक्ट। ए बी सी की वैल्यू जो है वो हमें फाइंड आउट करनी है कि इनको प्लस करने पर हमें क्या मिल रहा है। चलिए देखते हैं क्या आ रहा है। तो डिवाइड हमें दिया हुआ है जी, डिवाइड में क्या है, नाइन है और ये फोर ए बी, देखिए अगर फाइव बार में कर रहे हैं तो फोर्टी फाइव होगा, यानी ए की वैल्यू तो कंफर्म है। ए की वैल्यू क्या मिल गई, फाइव मिल गई जी। ए की वैल्यू आपकी आ गई है फाइव, तो ये फोर्टी फाइव आपका कैंसिल आउट हो जाएगा। अब यहाँ पे बी की वैल्यू क्या हो जाएगी, फोर्टी फाइव है, तो अब यहाँ पे फोर्टी फाइव है तो यहाँ पे थ्री बच रहा है, थ्री और बी बच रहा है, तो यानी कि इससे तीन ज़्यादा होगा, ए, ए की वैल्यू क्या होगी, थ्री ज़्यादा होगी, तो फाइव नहीं होके ये नंबर क्या होना चाहिए, फिर एट होना चाहिए इस कंडीशन में, तो ये थ्री आएगा। और बी की जो वैल्यू है वो यहाँ पे ये थर्टी सिक्स है, ये बी है, तो यहाँ पे नंबर ये सिक्स होगा, क्लियर है। तो ये हो जाएगा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स जीरो हो गया। और यहाँ पे ये सी है, यानी कि सी की जो वैल्यू है वो कितनी बार में जा रही है, फोर, यानी कि ए की वैल्यू फाइव, बी की वैल्यू सिक्स और सी की वैल्यू फोर। ए की वैल्यू एट है यहाँ पे, एट, ए की वैल्यू एट है, बी की वैल्यू सिक्स है और सी की वैल्यू फोर है, तो इन सब का हमें वैल्यू फाइंड आउट करना है। तो ये हो जाएगा एटीन, यानी कि ऑप्शन नंबर डी जो है वो करेक्ट ऑप्शन होगा। ऑप्शन नंबर जो डी है वो आपका करेक्ट ऑप्शन होगा। तो आई होप कि ये क्वेश्चन आपको समझ आया होगा, बहुत आसान सा क्वेश्चन था और ऑप्शन नंबर जो डी है वो इसका राइट आंसर है, वही इसका सही आंसर भी है। चलिए आगे चलते हैं।
अगले क्वेश्चन के बारे में हम बात करते हैं और देखते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया हुआ था। इससे एक आध क्वेश्चन आते हैं तो हम देखते हैं इसमें कि y का मान क्या है। यहाँ पे दिया हुआ if y denotes the digits hundred place of the number 67, so हमें बताना है कि इलेवन से डिविजिबल होना चाहिए ये नंबर, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है। सिक्स है, सेवन है, यहाँ पे कोई नंबर है y, और ये वन है और नाइन है। मैंने आपको बताया अभी कि कोई भी नंबर इलेवन से कब डिविजिबल होता है। कोई भी नंबर इलेवन से जब भी डिविजिबल होता है जब हम उसको अल्टरनेट वे में प्लस माइनस करके देखते हैं कि उसका सही आंसर क्या होगा। तो अल्टरनेट वे में प्लस माइनस कर दें, प्लस फिर माइनस फिर प्लस फिर माइनस फिर प्लस। चलिए जी अब हम सॉल्व कर लेते हैं। सिक्स में से अगर हम सेवन को माइनस करेंगे तो ये होगा माइनस का वन, माइनस का वन और माइनस का वन, माइनस का टू होगा, करेक्ट, और प्लस का नाइन, तो nine minus two, nine minus two तो सेवन हुआ। सेवन में ऐसा क्या प्लस करें कि ये नंबर हमारे इलेवन से डिविजिबल हो जाए, तो थ्री प्लस करना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर जो फर्स्ट है, इलेवन में अगर हम थ्री को प्लस करेंगे तो टेन होगा यार, फोर प्लस करेंगे ना तो ये इलेवन होगा। सेवन और फोर क्या होगा, इलेवन होगा, यानी कि इलेवन आने पे ये नंबर क्या हो जाएगा, इलेवन से डिविजिबल हो जाएगा ये नंबर। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वो आपका करेक्ट ऑप्शन है। Option number C is the right answer. देखिए मैं हमेशा कहता हूं, बार बार कहता हूं, अभी जितने भी चैप्टर्स हमने कंप्लीट किए हैं अगर आपने रेगुलर फॉलो किया है तो आपके लिए काफी आसान होगा। और मैं हमेशा कहता हूं एक बार में एक टास्क करने की कोशिश करना है। बहुत सारे बच्चे टेंशन लेते हैं कि हमारे और भी जो अदर सब्जेक्ट्स होंगे उनका क्या होगा। देखिए सबसे पहले हमें मेजर पार्ट्स पे फोकस करना है, और हमारा मेजर पार्ट है जो 50% जो सिलेबस है वो आपका मैथ्स है। तो सबसे पहले हमें 50% को टारगेट करना है, यानी अकेले बाकी सब्जेक्ट्स की मेहनत वो इक्वल टू है आपके मैथ्स की मेहनत की, तो हमें मैथ्स पे फोकस करना है। चलिए जी आगे बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन को यार सॉल्व करो आप और बताओ ए बी सी डी की वैल्यू क्या है। और मैं आपको बताता हूँ, बी इक्वल टू फोर है, ठीक है ना, ये बी इक्वल टू फोर है, यहाँ भी बी फोर है। आप हिट एंड ट्रायल मेथड से इसके आंसर्स को निकालो। मैं आपको आ, कुछ मिनट सा एक मिनट का टाइम देता हूँ, आप इसको सॉल्व करने की कोशिश करो और देखो कि एक्चुअल में क्या नंबर है जो आ सकता है, किस नंबर को हम पुट कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए सी दिया हुआ है, करेक्ट। अब देखिए सी में क्या क्या दिया हुआ है, सी में फोर दिया हुआ है, सी में फाइव दिया हुआ है, सी में फाइव दिया हुआ है। तो अब यहाँ पे समझ आ रहा है कि यार सी को अगर फाइव प्लस कर देंगे तो जीरो तो आएगा नहीं, हमें फोर वाली कंडीशंस के साथ में जाना पड़ेगा। और सी यहाँ पे किसी के साथ भी फोर नहीं है, यानी कि डायरेक्टली आप आंसर्स तक पहुंच जाओगे कि ऑप्शन नंबर ए आपका क्या है, करेक्ट है। यहाँ पे फोर रखोगे सिक्स फोर और जीरो, और बाकी आप मैच करके देख लो कि हाँ बी की वैल्यू फिर फाइव रख के देख लेते हैं हम यहाँ पे, तो फाइव और सेवन फाइव और सेवन, और यहाँ पे एक कैरी पहले से ही चल रही आ रही है तो थर्टीन हो जाएगा, ये भी सेटिस्फाई कर रहा है। अच्छा, ए की वैल्यू टू रख देते हैं, टू और वन, थ्री और वन, फोर, और फिर उसके बाद से डी की जो वैल्यू है वो फोर हो जाएगी, तो फोर और थ्री सेवन हो जाएगा, यानी कि कंप्लीटली सही आ रहा है यहाँ पे, यानी कि three two five six four one seven four, इसको प्लस करने पर seven four three zero, option number A. पहले ही नंबर में लॉजिक आपका है और ये ऑप्शन आपको दिए जाएंगे आपके एग्जाम्स में, वहां से भी ऑप्शन से भी आप ट्राई कर सकते हो, ऑप्शन से भी आप चीजों को ट्राई करके अपने आंसर्स तक पहुंच सकते हो, बहुत आसान है डियर स्टूडेंट्स। चलिए अब हमारा ये लास्ट क्वेश्चन है, इसको भी आप सॉल्व करिए और बताइए कि इसके आंसर्स क्या हो सकते हैं। इस टाइप के क्वेश्चंस कॉन्सेप्ट के अंदर मैंने आपको बताए हैं क्या अप्रोच होनी चाहिए, जज करो ना यहाँ पे क्या अप्रोच होनी चाहिए, कौन सा ऐसा नंबर है जिसमें से नाइन माइनस करने पर सेवन आ जाए, कौन सा ऐसा नंबर है जिसमें से नाइन माइनस करने पर सेवन आ जाए। तो अगर हम सिक्सटीन रखते हैं, यानी कैरी वन लेगा तो सिक्सटीन हो जाएगा, तो सिक्सटीन में से नाइन माइनस करोगे तो सेवन आएगा, ये तो आपको क्लियर है, बहुत अच्छे से पता है। अच्छा, ए की वैल्यू सिक्स है, कहीं कहीं ए की वैल्यू फाइव दी रही है, फिफ्टी, फिफ्टीन में से नाइन माइनस करने पे कहीं से भी पॉसिबिलिटी नहीं है, तो ये वाला ऑप्शन तो हमारा होगा नहीं। फोर्टीन में से नाइन माइनस करोगे तो ये बिल्कुल होगा ही नहीं ऑप्शन। अब ये दो ऑप्शन है आपके पास में, ए और बी में से क्या सही जा सकता है, इसको हमें ट्रायल करना है। यानी कि सबसे पहले तो ये हो गया फोर थ्री और आपका हो गया क्या ये, आ, ए की वैल्यू सिक्स रख दी हमने, अच्छा ओके माइनस कर दिया वॉट एवर जो भी नंबर है, ठीक है। और यहाँ पे आ गया टू फोर सेवन। अब आपको पता है इसमें से अगर हम टू फोर सेवन को माइनस कर देंगे तो बीच वाला नंबर ऑटोमेटिक आ जाता है, आपने पढ़ा होगा। इसमें से अगर हम माइनस कर देते हैं तो बीच वाले जो नंबर हैं वहां तक आसानी से पहुंच सकते हैं। कैसे, फोर थ्री सिक्स आ गया और ये भी हमें कंप्लीटली मिला हुआ है, तो फोर, ये देखो फोर थ्री सिक्स में से माइनस कर दो टू फोर्टी सेवन को, तो यहाँ पे हम देखेंगे कि नाइन आ गया हमारा, क्लियर है। और इसी तरीके से यहाँ पे आ गया ट्वेल्व, ट्वेल्व में से अगर हम फोर को माइनस करेंगे तो हमारा एट आ जाएगा, क्लियर है। और यहाँ पे थ्री वन आ गया, one eighty nine, one eighty nine is the correct option, one eighty nine is the correct option. Okay, so dear students, so dear students, uh, ये जो चीजें दी हुई हैं, ये जो चीज आपको दी हुई है वन एटी नाइन, ये जो चीज दी हुई है, इसके थ्रू आप आंसर्स को जज कर सकते हो कि इसका करेक्ट आंसर क्या होने वाला है। सो इसका करेक्ट आंसर होने वाला है option number B, option number B is the right answer, क्योंकि सी की वैल्यू एट आ रही है यहाँ पे।
आई होप कि आपको ये जो कॉन्सेप्ट है आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ आया होगा, चीज़ें भी आपको समझ आई होगी। जो बच्चे हमारे मेंटरशिप प्रोग्राम से जुड़े हुए हैं उनके लिए प्रैक्टिस के लिए जो वर्कशीट दी जाती है उनको भी आपको सॉल्व करना है और ट्रैकिंग सीट को फिल करना कर लेना है आपको कि कहाँ तक हमने कंप्लीट किया। ये पूरा का पूरा जो है हमने कंप्लीट किया हुआ है और ये आप सभी को बहुत अच्छी तरीके से पता भी है, ये आप सभी लोगों को बहुत अच्छी तरीके से पता भी है। चलिए आगे चलते हैं, चीज़ों को देखते हैं। तो ये भी ट्वेल्थ चैप्टर हमारा कंप्लीट हो चुका है। आगे आने वाले लेक्चर्स में हम डिस्कस करेंगे चैप्टर नंबर थर्टीन के सबसे पहले तो कॉन्सेप्ट, फिर हम इसके क्वेश्चंस तक पहुंचने वाले हैं। तो चलिए डियर स्टूडेंट्स हम आगे बढ़ते हैं और इसी तरीके से कंप्लीट ये चैप्टर होने वाला है। जो भी बच्चे हमारे मेंटरशिप प्रोग्राम से जुड़ना चाहते हैं इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, जो ऊपर नंबर है इस नंबर पे कांटेक्ट करके और आप पूरी डिटेल ले सकते हो। इसके अलावा मैं बता देता हूँ कि जो बच्चे हमारे मेंटरशिप प्रोग्राम से जुड़ते हैं, सबसे पहले हम सिलेबस का एनालिसिस करवाते हैं, जो भी पढ़ते हैं उनका वीकली टेस्ट, डाउट क्लियर किस तरीके से कर सकते हो, खुद से पहले डाउट कैसे क्लियर करना है उसके मेथड सिखाई जाती है। डेली आपको टास्क दिए जाते हैं, डे वाइज ट्रैकिंग होती है और वीकली रैंक की पोजीशन भी डिसाइड होती है। ये सारी चीज़ें होती हैं। इसके अलावा नवोदय Sainik School और मिलिट्री स्कूल्स और बोर्ड एग्जाम्स की अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो तो ये सारी चीज़ें आप कर सकते हो। वन टू वन मेंटोरशिप भी हमारी तरफ से आपको दी जाती है। सो आई होप कि सारी चीज़ें आपको समझ आई होगी और so thank you so much and thanks for giving your precious time at the last. God bless you, thank you so much.